डिप्रेसन का हो या लोनली का हो यह बुरी फिलिंग हमें फिल कब होती है जब हमारी कोई बहुत बड़ी उमीद तूट जाए हमारे साथ कुछ बहुत बुरा होए कोई छोड़के चला जाए और आगे हमें कोई उमीद ना दिखे और स्पेसेली हम ना अपने आपको इन सारी का जिम्यदार मानते हैं कि हमारे कारणी इतना बुरा हुआ आगे तो कुछ अच्छा होने की पॉसिबिलीटी नहीं है तब आपको बहुत ही बुरी इससी सारी चीओ की फिलिंग आती है इनसे निकलने का न एक ही तरीका होता है कि जो हमारे फिल कर रहें उनसे जो को जानना कि यह सच है एक्च्छूल में क्या है कि हमारे सेडो की तरह है अगर सामने से कोई लाइट आती है तो मेरे पिछे उसका बहुत बड़ा सेडो दिखेगा यई दिर जे उपर चली जायएगी उतना ही वो सेडो ना चोटा होता जायगा क्योंकि लाइट ही तो सेडो में उस ज जे साब दिखने लगी वो सेडो रहा नहीं दी रहे दी तो जिन चीजों के बारे में आप सोच रहे हो जिन खयालों को जो आप कहे रहे हो कि impossible है जो मुसीबत है जो आपको बहुत बड़ी लग रही एक्चुल में हमारी life की negative सेडो है जितना आप क्लियर लिए उन्सीजों को जान लोगे ना आपके वो सेडो आपकी लाइफ से चला जाएगा बस डिप्रेशन से बुरी फिलिंग से निकलने का बहुत ही आसान और एक मात्र यह solution होता है सबसे पहली चीज आपको जो बहुत काम आएगी कि आपकी life में जिस भी problem से आप लड़ रहे हो उनकी opposite चीजों को find out करो जैसे कि आपकी life में आपका कोई love partner आपको छोड़ के चला गया या कोई भी ऐसा person जिसने आपको hot किया तो आप उनकी opposite चीजे अपनी life में find करो यार तो आपको मिलेगा कि यार आपके बहुत अच्छे loyal दोस है तो आपको मिलेगा कि यार आपके parents हमें साथ से आपके लिए loyal है तो यहाँ पर आपको ना चीजे balance में मिलेगी कि यार ऐसा नहीं कि आपके साथ ऐसा ही होता है और आपको अपनी सोच ऐसी भी नहीं बनाने कि पूरी दुनिया बखवास है ठीके आपकी life में अच्छे लोग भी है अगर किसी काम में आप fail हो गए हो तो यार आप अपनी life के past achievement के बारे में सोचो कि यार ऐसा नहीं कि इस सीज में आज आप fail होए हो तो आप आगे भी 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 हो सकते हो इसके लिए बहुत ज़्यादा जरूरी ही कि आप थोड़ा सा अपने past के achievement को देखो किस किस काम में आप बहुत अच्छे थे या अभी भी अच्छे हो और उन जारी चीजों के लिए आ अगर आप अपने past में देखोगे अपनी लाइब की opposite चीजों को देखोगे तो जरूर जरूर ना जरूर चीज़े आपको कुछ अच्छी मिलेंगी लेकिन जो हमारा मायन है न हमेसा negative चीजों को हमारे सामने रखता है और हमारी जो positive चीज होती है न वो होती है तो हमारे नहीं कर पाए, वो तुम आगे भी नहीं कर पाओगे, या तुम में वो capability नहीं है, पीछे हुआ था, तो आगे जाकर भी होगा, ये time की बात है, आपकी बात नहीं है, दूसरी बहुत ही बड़ी बात जो आपको पता होने ही चाहे, कि हमारा जीवन ना घूमता रहता है, घूम आप इन साइचों को समझना चाहते हैं कि हमारा जीवन, हम सब का जीवन घूमता है, तो आपको ना दुनिया में जितने भी महान लोग है, उनके बारे में पढ़ना चाहे, उनकी बायोग्राफी रेड़ करनी चाहे, ताकि आपको भी पता चलेगा कि यार, उन लोगों ने अपनी लाइफ में बहुत सारी प्रोब्लम को फैस किया है, फिर भी अपने जीवन को इतना ज्यादा सफल बनाया है, आप अपनी लाइफ में अगर किसी प्रोब्लम से डील कर रहे हो, और तब किसी व्यक्ति की बायोग्राफी पढ़ते हो, तो आपको कुछ ना कुछ ऐसी के बारे में क्या सुचा था, क्योंकि जब आपको यह पता चालगा कि दुनिया में बहुत सारे लोग है, चीज़ों ने ओल्ड़ी ऐसी सीचुएशन को फैस करके भी अपनी लाइफ को सफल बनाई है, तो आपको जरूर उमीद मिलेगी, उसके साथ जरूर एक मोटिवेशन भी मिलेगा, तीसरी और मोस्ट इंपोर्टन चीज जो आपको पता होने चाहिए, इट इस टाइम, नोट यू, अगर आजका जो आपका पर्फोर्मस है, उसके बेज की उपर आप अपने आपको जर्ज करे हो कि नहीं, यह चीज मेरे से नहीं हो पाई, इस चीज में में फे जिरो पर्फोर्मस कहेंगे, हाँ अपकोस उस दिन के उनके पर्फोर्मस को हम जिरो पर्फोर्मस कहेंगे, लेकिन अवरॉल उनके क्रिकेट करियर को हम साइद वो नहीं कहेंगे, क्योंकि उनके एक मेच यह डिसाइड नहीं होता कि वो कि इतना अच्छा क्रिकेटर है, उन आपके उस एक इवेंट से आप अपने आपको जज़ भी मत करिये क्योंकि हो सकता है कि आज आप जीरो पर आउट होगे लेकिन आपके पांस हर एक दिन है जो आपको हर एक नया मुका देता है हर एक नया चांस देता है अपने परफॉर्मस को सीख कर वापिस से सही करने का ला इसके बारे में बहुत ही अच्छी बात बोले थी कि अपने आपको कमजोर समझना यह बहुत बड़ा पाफ होता है तो अगर आपको ऐसा लगता है कि आप नहीं कर पाओगे या आप में वो काबिलियत नहीं है तो आप अपने साथ बहुत ही ज़्यादा घलत कर रहे हो इस दुनिया में सबसे ज़्यादा अगर आपकी कोई हैसे सीचुएशन में निकलने की मदद कर सकता है वो है ते आप खुद और जब आप अपने उपर ट्रस्ट करोगे एक बार आपका ये ट्रस्स आजाए कि नहीं आप भी वो चीज़े कर सकते हो भले आप कितनी बार फेल हुए भले आज आपकी सीचुएशन कितनी भी बूरी हो लेकिन आप इंचियों को सीख कर अपने साथ एक्सपिरियंस लेकर इंचियों को फिर से ट्राय करके सही कर सकते हो तो आपका आत्मविश्वास आपको वैसा बना देगा जब आप अपनी लाइफ में फेल होते हैं तब सबसे ज़दे आपको जरोत होती है अपने आत्मविश्वास की खुद के उपर अपना वो भरोसा कि नहीं, इन चीज़ों को आप बदल सकते हो, अगर आपको ये भरोसा है, तो definitely आप किसी भी परिस्टी को बदल सकते हो, मैं उमीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, ऐसे वीडियो और देखना चाहते हो, तो को फिर में सब्सक्राइब करें, ठैक्यू सो मच्छ,